Hi investors, welcome to SOIC। तो आज के इस बिजनेस एनालिसिस में हम लोग हैप्पीएस्ट माइंड्स की बात करने वाले हैं। पर हैप्पीएस्ट माइंड्स की बात चालू करने से पहले एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज की बात करते हैं। तो बार बार एक सेइंग जाती है इन्वेस्टिंग के अंदर that luck is when opportunity meets the prepared mind. तो ये वीडियोस आपके साथ बनाने का पर्पस ही क्या है या ये चैनल ओपन करने का पर्पस ही क्या है कि हम लोग जितने भी अच्छे अच्छे बिजनेसेस हैं over a period of time उनको एनालाइज करना चाहते हैं। एंड जब भी ये बिजनेस सारे एनालाइज हो जाएंगे एंड साथ साथ कुछ कुछ उसमें से अपॉर्चुनिटीज भी होंगी, तो बुल और बेयर मार्केट एक एक मार्केट का एनवायरनमेंट है जो बार बार चेंज होते रहते हैं। सपोज करते हैं मैंने कोई बहुत अच्छा बिजनेस एनालाइज करा जो मेरे को अच्छा लगता था उस टाइम पे, बट उस टाइम पे मेरे को थोड़ा महंगा लगता था वैल्यूएशंस में। पर कभी कभी ना कभी तो डाउन टर्न आएगा ही, राइट? एंड कभी ना कभी जब वो डाउन टर्न आता है तो एक्चुअली मैं अपने खुद के पर्पज से भी वो जाके अपनी ही वीडियो वापस देख सकता हूँ, because ये हर एक वीडियो बनाने में का, काफी ज्यादा घंटे लग जाते हैं। I think एक एक वीडियो की रिसर्च करते हुए पैंतीस से चालीस घंटे के आसपास लग जाते हैं कभी कभी। बट इससे अच्छी चीज़ क्या होती है कि आपके लिए भी एक एक तरीके की लाइब्रेरी क्रिएट हो रही है, और हमारे लिए क्या अच्छी चीज़ हो रही है कि हमारे दिमाग में भी एक तरीके की लाइब्रेरी क्रिएट हो रही है। एंड साथ साथ और एक चीज़ क्या हो रही है कि जितने भी SOIC स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मेरे पास केस स्टडीज बढ़ते जा रही हैं, क्योंकि we truly believe in teaching through case studies. And ये सेइंग आप अपने साथ लेके जाइए that luck is when opportunity meets a prepared mind, क्योंकि कभी ना कभी एनवायरनमेंट तो चेंज होता ही होता है, राइट? तो इसके साथ हम आज हैप्पीएस्ट माइंड्स का एनालिसिस करते हैं। And beginning of the analysis में पहले हम इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री की बात करते हैं। तो जो इंडिया की आईटी सर्विसेज इंडस्ट्री है तो ये नाइनटीन नाइंटीज़ में बहुत ज़्यादा फेमस हुई। तो यहाँ पे आउटसोर्सिंग का ट्रेंड बहुत ज़्यादा चालू हुआ, तो जो जो बीपीओस थे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड चालू हुआ। एंड 1997, 1998 में ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा एक्सेलरेट हुआ जब वाई टू के बूम चल रहा था यूएस में। इस टाइम पे जो आईटी बिजनेसेस थे इनकी पीई रेशियोज कुछ 200-200 पहुंच गई थी। अगर विप्रो का एग्जांपल देखें तो विप्रो की तो पीई रेशियो ही 250-300 हो गई थी। Same goes for Infosys, Infosys की भी पीई रेशियो काफी ऊपर चली गई थी। एंड इस टाइम पे these companies were actually growing at 40, 50, 60, 70%, माने 80-80% भी ग्रो कर रही थी। पर होता क्या है कि with for every bubble, right, जैसे हावर्ड मार्क्स बोलते हैं that for every bubble there is a pin lying in its wait, माने एक पिन होती है जो हमेशा जितने भी बबल्स हैं उनकी वेट कर रही होती है। एंड जैसे ही पिन और बबल मीट करते हैं उसी टाइम पे बबल बर्स्ट हो जाता है। सिमिलरली आईटी बिजनेसेस में ग्रोथ तो आई 2000 के बाद भी, पर क्योंकि वैल्यूएशन इतनी स्ट्रेच हो गई थी कि वो जो बबल था बर्स्ट हो गया। पर 2000 से लेकर 2010 तक फिर एक ट्रेंड और स्टार्ट हुआ। तो यहाँ पे अगर हम चेक करते हैं तो पैकेज सॉफ्टवेयर का ट्रेंड हुआ स्टार्ट। बेसिकली जो आईबीएम है या सैप है, इनके जो प्रोडक्ट्स थे इनका इंप्लीमेंटेशन का ट्रेंड स्टार्ट हुआ। तो इनके लिए भी सर्विसिंग चाहिए थी, इनकी भी इंप्लीमेंटेशन चाहिए थी, इनके लिए भी इंटीग्रेशन चाहिए थी। तो Indian companies like TCS, Wipro, Infosys, HCL, इन सब में काफ़ी ग्रोथ आई इसके बावजूद भी। एंड 2010 के बाद हम देखते हैं तो यहाँ पे एक बहुत जो इंटरेस्टिंग ट्रेंड चल रहा है। तो पहले तो हमने पैकेज सॉफ्टवेयर की बात करी, बट अब अब आजकल डिप्लॉयमेंट हो रही है क्लाउड की। तो क्लाउड की हम बात करेंगे थोड़ा सा डिटेल में, क्योंकि अगर हमें हैप्पीएस्ट माइंड को समझना है तो हमें ये सारे ट्रेंड समझना काफी जरूरी है।
राइट। तो जो जो क्लाउड का डेवलपमेंट है वो भी स्टार्ट हुआ है, तो मतलब जो क्लाउड का डिप्लॉयमेंट है वो भी स्टार्ट हुआ है। एंड उसके अलावा यहाँ पे अब लास्ट टेन इयर्स में दो बहुत इंटरेस्टिंग ट्रेंड चल रहे हैं। एक तो इंजीनियरिंग रिसर्च एंड डेवलपमेंट का चल रहा है। तो यहाँ पे जैसे हम देखते हैं, जैसे टाटा एलेक्सी जैसी कंपनी 2010 के बाद इस डिवीजन के अंदर आई थी, ईआरडी के डिवीजन में। सिमिलरली एलटीटीएस जैसी कंपनी भी यहाँ पे है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि आप कंपनीज को इंजीनियरिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। तो जैसे हमने टाटा एलेक्सी की वीडियो में देखा था कि डिफरेंट डिफरेंट जो प्रोडक्ट्स हैं उनके लिए इंजीनियरिंग सर्विसेज कर रहे हैं। सिमिलरली उसके बाद जो अब एक नया ट्रेंड आया है दैट इज ऑफ डिजिटलाइजेशन। तो यहाँ के अंदर एक ट्रेंड तो आपका मशीन लर्निंग का चल रहा है, एक साथ साथ आपका ट्रेंड एनालिटिक्स का भी चल रहा है। मैं आपको एक एनालिटिक्स का एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कि इसका मतलब क्या है। सपोज करते हैं कि आ, आप आ, आप एक इंस्टीट्यूट चलाते हैं एजुकेशन का, माने सपोज करते हैं आपके पास एक यूनिवर्सिटी है एंड पैंडेमिक के अंदर आपकी जितनी भी लर्निंग है वो ऑनलाइन जा चुकी है। तो आपकी ऐप से क्योंकि जितने भी बच्चे हैं वो सीख रहे हैं कॉलेज के, या जितने भी बच्चे हैं वो अटेंड कर रहे हैं आपकी क्लासेस, चाहे रिकॉर्डेड क्लासेस हैं या लाइव क्लासेस हैं, तो एनालिटिक्स का यूज करके आप एक्चुअली जान सकते हैं कि ऑन एन एवरेज एक बच्चा कितनी देर की क्लास देख रहे हैं, राइट। एंड एक बच्चे की जो परसेंटेज अटेंडेंस है, ये सारी चीजें भी आपको एनालिटिक्स के थ्रू पता लग सकती हैं। इवन जब हम अपनी अपनी खुद की वीडियोस भी देखते हैं यूट्यूब की, तो थ्रू एनालिटिक्स हमें पता लग जाता है कि ऑन एन एवरेज व्यू कितनी देर की व्यू ड्यूरेशन है हमारी वीडियो की। So this is actually known as digitalization. And एक ट्रेंड जो आजकल काफी चल रहा है कि जो लेगेसी आईटी बिजनेसेस थे, राइट, आजकल क्या चल रहा है कि जो लेगेसी आईटी सर्विसेज थी that are being converted into that are being converted into digital IT services. तो ये काफी काफी अच्छा ट्रेंड चल रहा है इस टाइम बेस्ड इंडस्ट्री के अंदर। एंड इस ट्रेंड का जो एक one of the key beneficiaries है दैट इज हैप्पीएस्ट माइंड्स. क्योंकि हैप्पीएस्ट माइंड का अगर हम रेवेन्यू देखते हैं तो 97% revenue comes from digital services. Whereas जो बाकी इनकम्बेंट्स हैं, अगर हम इन्फोसिस को देखते हैं, कॉग्निजेंट को देखते हैं, तो इनका रेवेन्यू यहां से कम आता है। सिमिलरली अगर हम हैप्पीएस्ट माइंड्स की बात करें तो हैप्पीएस्ट माइंड्स अपने ट्रू कंपेटिटर्स को कंपेयर करती है अपने आप को with a company by the name of EPAM, with a company by the name of Endava, and third is the company by the name of Globant. तो ये अपने आप को इन तीन कंपनी से कंपेयर करते हैं। एंड ये तीनों भी ऐसी आईटी कंपनीज है जो फुल्ली डिजिटल है, राइट। बट हैप्पीएस्ट माइंड के पी टू पी जो एनालिसिस है उससे भी पहले हम एक बहुत और इंटरेस्टिंग ट्रेंड की बात करते हैं कि वर्ल्ड में इस टाइम पे क्लाउड का अडॉप्टेशन काफी तेजी से बढ़ते जा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बहुत सिंपल एग्जांपल देता हूँ ताकि आप एक्चुअली रिलेट कर पाएं कि क्लाउड की इंप्लीमेंटेशन जरूरी क्यों है एंड क्लाउड एक्चुअली क्यों एक ultimate ultimate picks and shovel technique है। जो पीटर लिंच की हमारी एक वीडियो थी पिक्स एंड शवल की, अगर आपने नहीं देखी चैनल पे तो आप देख सकते हैं। तो बेसिकली इसका मतलब क्या है क्लाउड अडॉप्टेशन का, तो एक एग्जाम्पल लेते हैं कि आप में से अगर कोई पेरेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं, आप, आप में से कोई यंगस्टर्स ये, ये वीडियो देख रहे हैं, तो आपने गेम जरूर खेली होगी जिसका नाम है फोर्टनाइट। तो फोर्टनाइट बेसिकली एक type of like so it's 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 a shooting game जहाँ पे uh, क, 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 काफ़ी uh, जो फ्रेंड्स हैं एक दूसरे के साथ खेल सकते हैं। एंड फोर्टनाइट एक काफ़ी फेमस गेम हुई है, मोर देन 350 मिलियन यूजर्स हैं इसके वर्ल्ड में।
अब फोर्टनाइट का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, राइट, जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है, एक्चुअली फोर्टनाइट का जो क्लाउड सर्विस प्रोवाइडर है that is Amazon Web Services, that is AWS। And जो Amazon Web Services की इंप्लीमेंटेशन है एंड जो भी उसकी सर्विसिंग है वो उस टाइम पे कौन देख रहा है? A company by the name of EPAM, जो हैप्पीएस्ट माइंड्स अपने आप को ट्रू पीयर समझता है उसका। तो इस वजह से इजी क्या हो जाता है फोर्टनाइट जैसी गेम के लिए कि वहां पे आ, उनको ऑन प्रेमाइसेस सर्वर्स नहीं मेंटेन करने। अगर आप ऑन प्रेमाइस सर्वर्स मेंटेन करते हैं तो उसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, सपोज करते हैं आपने आ, अपने जो सर्वर्स थे उनकी कैपेसिटी रखी कि 100 मिलियन यूजर्स आ सकते हैं, but all of a sudden 120 130 million users आ गए। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि इवन दो आपने कोई वो भी बिल्ड कराएगा अंदर फीडबैक लूप या फिर कोई अगर इंजीनियरिंग मैकेनिज्म भी बिल्ड कराएगा तो इसमें प्रॉब्लम क्या आएगी कि आपको एकदम अपनी सर्वर्स की कैपेसिटी एक्सपैंड करनी पड़ेगी। सेकेंडली, एक जो हिस्टोरिकली काफी प्रॉब्लम्स कंपनीज ने एक्सपीरियंस करी है कि ऑन प्रेमाइसेस सर्वर्स या फिर इन हाउस IT teams रखने रखने में एक छोटी सी प्रॉब्लम और क्या हो जाती है कि काफी ज्यादा बग्स आते हैं ऐसे सिस्टम्स में, मतलब काफी ज्यादा प्रॉब्लम्स भी आ जाती हैं। तो ये अमेज़न वेब सर्विसेज हो गया और दू, दूसरा इनका कंपेटिटर जो माइक्रोसॉफ्ट अज्योर है, तो इन सबके इन सबके इन सबका क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर है, राइट। सो ये क्लाउड सॉफ्टवेयर प्रोवाइड कर रहे हैं एंड इनकी जो इंप्लीमेंटेशन है, ये जितनी भी डिजिटल IT companies हैं ये इनकी इंप्लीमेंटेशन कर रही है एंड साथ साथ इस पे सर्विसिंग प्रोवाइड कर रही है जो एंड यूजर्स हैं। तो यहाँ पे एक बार वैल्यू चेन समझते हैं इसका क्या मतलब है। एक साइड पे तो आपके प्लेयर्स हैं like Amazon Web Services, Microsoft Azure, और यहाँ यहाँ तक जब हम गूगल की भी बात करते हैं उनका भी क्लाउड है। फिर बीच में आपकी कंपनीज आती हैं ईपैम जैसी, इंडावा जैसी, राइट, एंड हैप्पीएस्ट माइंड जैसी, एंड काफी सारी जो अदर इंडियन IT companies भी हैं। तो ये इसकी इंप्लीमेंटेशन हेल्प करते हैं जो जो डाउन कस्टमर है उसके लिए, माने जो कस्टमर है उसको इंप्लीमेंट करने में हेल्प करता है एंड साथ साथ जो इसमें सर्विसिंग है वो ये कस्टमर को प्रोवाइड करता है। तो ये तो हमारी कुछ ऐसी ऐसी वैल्यू चेन लगती है इसकी। अगर हम बेनिफिट्स ऑफ क्लाउड देखते हैं तो पहला बेनिफिट ऑफ क्लाउड क्या है कि ये कॉस्ट सेविंग में हेल्प करता है। तो बेसिकली क्लाउड एक्चुअली आपको जो कैपिटल एक्सपेंसेस है वो आपके एक्सपेंसेस वेरिएबल एक्सपेंस बना देता है, माने आपकी जितनी यूसेज है उसके हिसाब से आपको पैसे देने instead of being a capital expense, माने आपको एक बारी फर्स्ट टाइम अपफ्रंट खर्चा नहीं करना। सेकेंडली, आप ग्लोबली इसको इन मिनट्स डिप्लॉय कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ आपके साथ स्नैपचैट का। तो स्नैपचैट ने कुछ 1.1 बिलियन डॉलर्स एक्सपेंडिचर करा है क्लाउड के ऊपर, जो uh, जो अमेजॉन वेब सर्विसेज है उनका सिस्टम डिप्लॉय करा हुआ है। एंड यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि स्नैपचैट के इतनी जल्दी से यूजर्स बढ़े तो ये पूरी इत, इतनी जल्दी डिप्लॉय कर सकते हैं ग्लोबली कि अगर आपके पास ऑन प्रेमाइसेस लाइक सर्वर्स हैं तो उसका वैल्यू प्रोपोजिशन ही वहां पे खत्म हो जाता है। एंड साथ साथ यहाँ पे जो आपको एक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बहुत ज्यादा अजाइल हो जाती है, क्योंकि आपका जो ध्यान है आपका ध्यान अपने कोर बिजनेस पे चले जाता है एंड क्लाउड आपको स्केल करने में काफी ज्यादा हेल्प कर देता है। Now cloud deployment के टू थ्री मॉडल्स हैं। एक तो मॉडल आपका हाइब्रिड क्लाउड हो सकता है, माने कुछ कुछ एप्लीकेशंस आपकी ऑन प्रेमाइस है बाकी चीजें ऑन क्लाउड है। सेकंड क्या हो सकता है कि आपका टोटली ऑन क्लाउड है, माने आपके ऑन प्रेमाइस कुछ भी नहीं है। एंड थर्ड जो थर्ड तरीका है डिप्लॉयमेंट का, That could be on premises, माने आपका जो टोटल क्लाउड डिप्लॉयमेंट है सारा ऑन ऑन प्रेमाइस ही है, right. So these are the three ways of deployment. And साथ साथ अगर हम यहाँ पे देखें कि आ, अगर यहाँ पे अगर कंपैरिजन करते हैं जो लेगेसी बिजनेस की growth versus the versus the growth in digital business, तो IT companies में हमें पता लगता है जो लेगेसी बिजनेस है वो इस टाइम पे टू परसेंट सी ए जी आर पे ग्रो कर रहा है। वेराज जब हम डिजिटल बिजनेसेस की बात करते हैं वो इस टाइम पे कुछ twenty one percent C A G R से ग्रो कर रहे हैं। इस वजह से जो कंपनीज इस स्पेस के अंदर है, एक्चुअली हो क्या रहा है कि पूरी टाइड ही लिफ्ट हो रही है इस टाइम पे, एंड टाइड लिफ्ट हो रही है इस टाइम पे, इस वजह से इन कंपनीज के पास काफी टेलविंड्स आ रखी हैं। इवन दो जो पुरानी IT companies हैं, जो काफी बड़ी बड़ी IT companies हैं, इन लोगों के पास कैपेबिलिटीज काफी ज्यादा है as compare to these players जो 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 आज की जो IT services companies जो न्यू एज हैं, जैसे हैप्पीएस्ट माइंड होगी, पर जो पुरानी IT companies है लाइक टीसीएस एंड इन्फोसिस, इनके पास कैपेबिलिटीज ज्यादा है इनसे। इस वजह से यहाँ पे जब हम कॉन्ट्रैक्ट देख रहे हैं तो multi billion dollars contract announce हो रहे हैं, क्योंकि ये टाइम इस टाइम पे पूरा ट्रांसफॉर्मेशन में हेल्प कर रहे हैं दूसरी कंपनीज को। पर जो नीश कंपनीज है इनके पास क्या एडवांटेजेस है लाइक हैप्पीएस्ट माइंड्स, क्योंकि बेस इतना छोटा है तो ग्रोथ काफी फास्ट दिख सकती है हमें। तो यहाँ पे अगर हम इनका कंपेयर करते हैं रेवेन्यू ग्रोथ, तो यहाँ पे हमने चा, एक चार क्वाड्रेंट्स लिए हैं। तो यहाँ पे हमें पता लगता है कि इस चार क्वाड्रेंट्स में हम देखें तो सबसे ज्यादा fastest growing companies are like EPAM, Globant and Endava. उसके बाद आपकी हैप्पीएस्ट माइंड्स आती है, राइट। एंड अगर अगर हम digital as a percentage of revenue देखें तो हैप्पीएस्ट माइंड का पूरी इंडस्ट्री में इंडियन IT companies में सबसे ज्यादा है। एंड यहाँ पे देखते हैं तो इनका कुछ 97 परसेंट है और यहाँ पे इनकी जो एक्सपेक्टेड ग्रोथ है वो 17 से 18 परसेंट है। वेराज जो बा, बाकी बाकी कंपनीज है ग्लोबली उनका एक्सपेक्टेड ग्रोथ रेट कुछ 25 टू 30 परसेंट के बीच में है। तो तो this makes it very very interesting कि हमेशा हर एक इंडस्ट्री के अंदर कुछ ट्रेंड हो रहा होता है, इस वजह से कुछ प्लेयर्स हमेशा फास्ट ग्रोइंग होते हैं। जैसे पीटर लिंच हमें बार बार कहते हैं कि हर एक इंडस्ट्री में डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लेयर्स होंगे या हर एक इंडस्ट्री डिफरेंट टाइप की होगी। कुछ फास्ट ग्रोवर्स होंगे, कुछ स्लो ग्रोवर्स होंगे, कुछ सिक्लिकल कंपनीज होंगी एंड कुछ कुछ स्टॉलवर्ट्स होंगे। तो हैप्पीएस्ट माइंड डेफिनेटली अगर हम पीटर लिंच का फ्रेमवर्क लगाते हैं तो फास्ट ग्रोवर की कैटेगरी में है, क्योंकि इस टाइम पे बहुत नीश एरिया में प्रेजेंट है। अगर किसी को ये सीखना है कि आप इंडस्ट्री की डिफरेंट सेगमेंटेशन को कैसे अप्लाई कर सकते हैं, या किसी को हमारा एपीआई एंड फार्मास्यूटिकल्स का वेबिनार देखना है जिसमें हमने JB chemicals, Indoco remedies, Divi's laboratories and close to ten to eleven API and pharma companies की बात करी थी जो बहुत इंटरेस्टिंग है। एंड साथ साथ जो हमने प्लेटफॉर्म वेबिनार करा था उसमें हमने आई एक्स की भी बात कर रखी है एंड जो different international and Indian platforms है उनकी भी बात कर रखी है। साथ साथ we also did a webinar for our students about the chemical industry कि केमिकल इंडस्ट्री के अंदर की अंडरलाइंग ट्रेंड्स ही क्या हैं। And apart from that so हमने जो फॉरेंसिक एनालिसिस है उस पर पूरा मॉड्यूल बना रखा है, क्योंकि इस टाइम पे बुल मार्केट चल रही है एंड इस टाइम पे आपको कोई वार्न नहीं करेगा कंपनीज बारे में। पर एक जो डिलीजेंट इन्वेस्टर है उसकी ड्यूटी एंड उसका जॉब ही क्या है या उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि he should be rational all the times. उसको पता रहना चाहिए कि किस क्या कहां से रिस्क आ सकता है। And if someone wants to learn कि पोर्टफोलियो एलोकेशन का प्रोसेस कैसे सीखा जाता है तो we have the SOIC intensive course जिसका हम ट्वेल्थ जून को स्टूडेंट्स के लिए वेबिनार भी कराने लगे हैं about the quarterly results of all the companies and we are also doing a webinar on detailed valuations of these companies की वैल्यू कैसे करना है कंपनीज को। If someone wants to learn the link is in the description below. Now coming back to Happiest Minds, अगर हैप्पीएस्ट माइंड्स के हम यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज देखते हैं तो इस टाइम पे अगर इनके सेगमेंटल मिक्स में देखते हैं कि माने किस टाइप ऑफ सेक्टर को केटर कर रहा है, तो एडटेक इनका कुछ क्लोज टू 21% है, जो हाई टेक है वो 21% है, जो BFSI है that is banking and financial services वो 17.5% है, रिटेल इंडस्ट्री का 7.5% है एंड जो ट्रैवल मीडिया एंड एंटरटेनमेंट है वो 17% है। एंड सर्विस ऑफरिंग का मिक्स देखते हैं इस टाइम पे तो यहाँ पे कुछ 31% है क्लाउड इंफ्रा के अंदर, सैस के अंदर that is software as a software as a service यहाँ पे 29.4% है, वेरा सिक्योरिटी एंड सॉल्यूशंस में 14.9% के आसपास है। एक सैस का जो काफी एक इंटरेस्टिंग ट्रेंड है जो ग्लोबली हम कंपनीज में भी देख पा रहे हैं, I think SaaS is a very interesting business, क्योंकि सैस में क्या होता है कि जो कस्टमर है आपका एंड कस्टमर है उसके लिए SaaS is not a capex, उसके लिए सैस इज एन ओपेक्स, माने उसको मतलब अपफ्रंट सॉफ्टवेयर पे ज्यादा नहीं खर्चना पड़ेगा, बट एक बार ही आपने उसको सैस सर्विस दे दी तो इट बिकम्स एन ओपेक्स, माने ऑपरेटिंग एक्सपेंडिचर का पार्ट बन जाता है, माने ये ये खर्चा बिजनेस का एक रनिंग पार्ट बन जाता है। एंड इससे एक अच्छी चीज क्या है कि जो एंड कस्टमर है उसके उसके लिए बहुत बड़ा एक स्विचिंग कॉस्ट बिल्ड हो जाता है। एंड साथ साथ जो आईटी कंपनी है, सपोज करता हूं मैंने किसी को एक सैस सर्विस बेची है, तो मेरे लिए क्या अच्छा है कि I will get certainty of revenues and साथ साथ हर साल मैं उसको थोड़ा थोड़ा प्राइस इंक्रीज भी कर सकता हूँ। सैस बिजनेसेस आज इंडिया में काफी कम है, तो इंटेलेक्ट डिजाइन अरीना एक और बिजनेस है जिसमें पोटेंशियल है पूरा फुल फ्लेजेड सैस बनने की। साथ साथ हैप्पीएस्ट माइंड में आज सिर्फ 25 टू 30% सैस पार्ट है, बट सैस बिजनेस ग्लोबली काफी इंटरेस्टिंग लग रहे हैं इस टाइम पे, इन बिजनेसेस की वैल्यूएशन भी ज्यादा है क्योंकि these are higher quality cash flows या हायर क्वालिटी मार्जिन। तो यहाँ पे अगर हम हैप्पीएस्ट माइंड के केस में और देखते हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड की हमने बात करी थी कि ये जो इंडिपेंडेंट सॉफ्टवेयर वेंडर्स है इनके साथ काम करते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं ये किन किन के साथ काम कर रहे हैं, जो अमेजॉन वेब सर्विसेज है उनके साथ कर रहे हैं, जो हिटाची है उनके साथ कर रहे हैं, यहाँ तक एंटीवायरस या फिर जो जो इनका सिक्योरिटी सॉफ्टवेयर है उसके लिए जो मैकैफी है उसके साथ भी काम कर रहे हैं, सैप के साथ भी ये काम करते हैं, या तो जो माइक्रोसॉफ्ट अज्यूर है उसके साथ भी ये काम कर रहे हैं। एंड यहाँ पे एक चीज इंटरेस्टिंग और है, अगर हम इनके बिजनेस सेगमेंट्स देखते हैं हैप्पीएस्ट माइंड के, तो इनके थ्री बिजनेस सेगमेंट्स हैं। तो पहले इनका पहले इनका बिजनेस सेगमेंट है प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विस का। तो इनका जो प्रोडक्ट इंजीनियरिंग सर्विस का सेगमेंट है इस टाइम पे 20% CAGR पे ग्रो कर रहा है एंड ये सेगमेंट इनका सेल्स का मोर देन 50% है।
सेकंड जो इनका बिजनेस सेगमेंट है that is DBS, right. And second segment यहाँ पे ग्रोथ सबसे स्लो हो रही है इस टाइम पे, क्योंकि यहाँ पे क्लाइंट्स को ट्रांसफॉर्मेशन में हेल्प कर रहे हैं एंड साथ साथ यहाँ पे जो एप्लीकेशन की जो जो एप्लीकेशंस की रीडेवलपमेंट या डेवलपमेंट है उसमें काम ले रहे हैं। एंड साथ साथ जो इनका थर्ड बिजनेस सेगमेंट है उसकी अगर हम बात करें that is infrastructure management and security services. तो यहाँ पे अगेन ये जो क्लाउड एंड डेटा सेंटर है उसकी जो मैनेजमेंट है वो करते हैं एंड साथ साथ जो वर्क स्पेस एंड डिवाइस की मैनेजमेंट है वो भी इस टाइम पे कर रहे हैं। एंड साथ साथ जो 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 जितनी भी उसकी सर्विसेज हैं डेटा सिक्योरिटी के यहाँ पे ये भी करते हैं। पर इन बिजनेस सेगमेंट्स को थोड़ा सा डिटेल में समझने के लिए हमें यहाँ पे दो या तीन केस स्टडीज करनी पड़ेंगी, क्योंकि जब तक हम केस स्टडीज नहीं देखते IT business के अंदर कि एंड यूजर के लिए यूसेज ही क्या है, तब तक एक्चुअली हमें लगता है कि ये वर्ड्स काफी बड़े बड़े वर्ड्स हैं, इनका कुछ कुछ मतलब नहीं समझ आता। तो पहली जो हम यहाँ पे केस स्टडी है इनकी हम देखेंगे कोका कोला के साथ, एंड जो सेकंड इनकी केस स्टडी हम देखेंगे कैसे इनका software is being is being used by universities to improve the student attendance and and to reduce the drop out rates. तो पहले जो कोक की केस स्टडी है वो देखते हैं। तो रिसेंटली अगर हम हैप्पीएस्ट माइंड की बात करते हैं, उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट विन करा कोका कोला बॉटलिंग से। एंड इस कॉन्ट्रैक्ट का क्या पार्ट है कि बेसिकली जो कोका कोला बॉटलिंग है इन्होंने मशीन्स निकाली हैं जिसमें touch screen basically basically touch free आप ड्रिंक को फिल कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे एग्जाम्पल देख रहे हैं कि यहाँ पे एक मशीन है एंड साथ ही इस मशीन में आप बिना टच करे आप अपने लिए कोक की ड्रिंक निकाल सकते हैं। एंड इसमें क्या है कि आपको फ़ोन की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है एंड फ़ोन की ऐप से आपको जाके मशीन के पास बस डालना है कि कौन सी आपको ड्रिंक चाहिए। इसमें इंटरेस्टिंग क्या है, क्योंकि पैंडेमिक चल रहा है इस टाइम पे तो लोग काफ़ी ज़्यादा पेसिमिस्टिक हो रखे हैं चीज़ें को छूने के लिए। तो यहाँ पे आपको जो सिर्फ जो क्यूआर कोड है उसको स्कैन करना है एंड क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद जो सी आपको ड्रिंक चाहिए आपको सिर्फ उस पर दबाना है। जैसे आप जैसे आप उस पर उस पर प्रेस करेंगे यहाँ पे आपके लिए ड्रिंक डल के आ जाएगी, right. So again a very interesting thing because यहाँ पे इंटरनेट ऑफ थिंग्स का भी एप्लीकेशन है, वो मैं आपको भी बताऊंगा कैसे, राइट। एंड यहाँ पे जैसे हम देख सकते हैं कि pour using your pour using your जो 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 स्मार्टफोन है वो लिखा हुआ है। So why is it interesting, because internet of things की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे जो ये कोका कोला बॉटलिंग की बात कर रहे हैं तो Coca Cola and Coca Cola bottling अलग है, इनका कॉन्ट्रैक्ट कोका कोला बॉटलिंग के साथ हुआ है क्योंकि कोक की जो डिस्ट्रीब्यूशन है इनके पास है यूएस में। तो यहाँ पे जो भी इन्वेंट्री मैनेजमेंट है, सपोज करते हैं कि एक स्टोर के अंदर कोका कोला का ये मशीन लगी हुई है एंड वहां पे अभी ड्रिंक्स खत्म होने वाली है, राइट। उस मशीन, उस फाउंटेन के अंदर ड्रिंक खत्म होने वाली है एंड यहाँ तो उस स्टोर के अंदर इन्वेंट्री लो चल रही है ड्रिंक की। तो ऑलरेडी क्योंकि इंटरनेट ऑफ थिंग्स इन्होंने उसके अंदर यूज करा है तो ऑलरेडी ये पीछे से मतलब जो मतलब यहाँ पे क्योंकि इन्वेंट्री कम चल रही है तो इन्वेंट्री रिप्लेनिश करने के लिए ऑलरेडी पीछे से अपने आप ही ये जो मशीन है सिग्नल भेज सकती है। तो ये तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स का यूसेज है। एंड साथ साथ यहाँ पे एक और एनालिटिक्स है, that is predictive analytics, कि एक समय के बाद क्या हो रहा है आजकल IT businesses में, जो हमने एलटीटीएस के केस में देख रहा हूं मैं आजकल कि एलटीटीएस क्या कर रहा है इस टाइम पे। अगर एलटीटीएस का एक बहुत बड़ा वर्टिकल है मैन्युफैक्चरिंग का, तो एलटीटीएस वहां पे प्रेडिक्टिव एनालिसिस लगा के क्या कर रहा है, एनालिटिक्स यूज करके, कि अगर कोई मशीन टूटने वाली है या मशीन खराब होने वाली है तो उससे एक दिन पहले ही जो मशीन मशीन का सर्विस प्रोवाइडर है या मैन्युफैक्चरर है उसको मैसेज दे, उसको इंटरनेट ऑफ थिंग्स के थ्रू अपने आप ही वो भेज दिया जाएगा मैसेज कि यहाँ पे मशीन के अंदर कुछ कुछ खराबी होने वाली है तो इसको आप पहले ही ठीक करवा लो, क्योंकि एक बार ही खराब होने के बाद ठीक होना मुश्किल है, बट आप उसका जो प्रिवेंशन है वो अच्छे से ले सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे आपका इन्वेंट्री का जो टाइम है वो घट जाता है। एंड इससे और क्या बेनिफिट है कि जो कोक का जो जो कोका कोला बॉटलिंग का सी आर एम है that becomes more efficient. And एक और इंटरेस्टिंग चीज़ क्या होती है कि आपको और ज़्यादा एम्प्लॉयज़ नहीं रखने पड़ते क्योंकि आपका पूरा प्रोसेस ऑटोमेटिक हो जाता है, राइट। सेकंड यहाँ पे अगर हम केस स्टडी देखते हैं, सेकंड यहाँ पे जो केस स्टडी है इनका एक, एक, एक और इनका सोल्यूशन है बाय the name of उनीवू। तो जो उनीवू है basically so this is use in their edtech division. And जो यूनिवर्सिटीज हैं ये आज क्या प्रॉब्लम फेस कर रही है यूएस के अंदर कि नाइन लाख स्टूडेंट्स हर साल ड्रॉप आउट कर रहे हैं, एंड साथ साथ जो 54 परसेंट जो स्टूडेंट्स है वो ड्रॉप आउट कर रहे हैं क्योंकि वो कॉलेज और वर्क लाइफ को बैलेंस नहीं कर पा रहे। एंड जो 48 परसेंट ऑफ द स्टूडेंट्स है जो वो अपनी डिग्री को कंप्लीट नहीं कर रहे। तो इन उनीवू बेसिकली क्या है कि इट्स एन एनालिटिक्स सोल्यूशन. तो यहाँ पे हम इसका जो यूसेज है वो देखते हैं कि यहाँ पे जो स्टूडेंट है उसके लिए ये बेनिफिट है कि basically it will help the student make informed, मतलब जो स्टूडेंट है उसको ज़्यादा अच्छे डिसीजन लेने में हेल्प करेगा, बैक्ड बाय एविडेंस कि आपने ये कोर्स इतने टाइम में इतना कंप्लीट करा है, आपने इस कोर्स की इतनी कंप्लीशन करी है, राइट। कि आपकी जो एवरेज व्यू ड्यूरेशन है अगर आप वीडियो पे बैठ के एप्लीकेशन पे देख रहे हैं तो इतनी है आपकी, राइट। एंड साथ साथ जो यूनिवर्सिटीज है उनके लिए क्या हेल्प होएगी कि जो जो ड्रॉप आउट रेट है वो रिड्यूस होएगा। एंड साथ साथ हाई इंपैक्ट एरिया इसके क्या है कि जो एप्लीकेशंस है, जो जितनी भी एप्लीकेशंस है यूनिवर्सिटीज की, कि this intelligent app can help universities save up to 50 to 60 percent of their marketing and acquisition budget while ensuring that incoming students are up to 90% more likely to complete their degree with good grades. तो अगेन ये ये हमारी सेकंड केस स्टडी है इस केस के अंदर कि कैसे इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो उनकी एप्लीकेशन है। तो हमने यहाँ पे बात करी थी इनके ती, तीन वर्टिकल्स हैं, product engineering services, DBS and तीसरा बात करी थी इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट सर्विसेज। तो I M S S services जो है इनकी तीसरे टाइप की, वो बेसिकली जो क्लाउड का जो मैनेजमेंट है उसके लिए है, जैसे हमने पहले बात करी थी। एंड यहाँ पे फास्टेस्ट ग्रोइंग इनका पीईएस है। अब हम इनका एक बारी पेयर टू पेयर कंपैरिजन करते हैं इनके कंपेटिटर्स के साथ, एंड साथ साथ हम वैल्यूएशंस की बात करते हैं। अगर यहाँ पे हम देखते हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड्स अपने आप को जो ईपैम है, ग्लोबैंट है एंड इंडावा है, इन सबको इनके साथ कंपेयर करते हैं।
एंड इस टाइम पे सो ये 2019 का डेटा है तो I think data almost one and half year old हो गया अब। तो यहाँ पे जो जो ग्लोबैंट है उसका कुछ मार्केट कैप उस टाइम पे ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेल्थ में तक 4.54 बिलियन का था, ईपैम का 12.6 बिलियन का था, वेरस हैप्पीएस्ट माइंड का जो मार्केट कैप है इस टाइम पे इतना चल रहा है, एंड इंडावा का 2.53 बिलियन था। वेरस एम्प्लॉइज देखते हैं तो सबसे ज़्यादा एम्प्लॉइज सबसे ज़्यादा एम्प्लॉइज ग्लोबैंट के हैं, वेरस हैप्पीएस्ट माइंड्स के ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा कम एम्प्लॉइज हैं। तीनों का जो डिलीवरी मॉडल है सर्विसेज का वो ऑलमोस्ट सेम है कि जैसे अगर हम ईपैम के केस में देखते हैं तो 9% ऑन शोर है एंड 91% ऑफ शोर है, माने 9% ऑन शोर है, 91% ऑफ शोर है, वेर हैप्पीएस्ट माइंड में 95% ऑफ शोर है एंड 5% ऑन शोर है या ऑन साइट। तो ऑफ शोर का मतलब कि 95% जो काम है वो इंडिया से हो रहा है एक तरीके का, या ऑफ शोर काम हो रहा है, उस जहां जो वो जगह है उसके अंदर नहीं हो रहा, वहां से ऑफ शोर काम हो रहा है। एंड अगर हम यहाँ पे कंपेयर करते हैं डिजिटल सर्विसेज का रेवेन्यू तो बाकी तीन का 100 परसेंट है, IT happiest mind का 97 परसेंट है। वेराज अगर हम रेवेन्यूज देखते हैं 2015 से लेके 2019 तक जो ग्रोथ हुई है तो सबसे ज्यादा फास्टेस्ट ग्रोथ हुई है इंडावा में 36 परसेंट, ईपैम में 26 परसेंट ग्रोथ हुई है, वेराज हैप्पीएस्ट माइंड में 17 परसेंट ग्रोथ हुई है एंड जो ग्लोबैंट है उनकी 27 परसेंट ग्रोथ हुई है। तो इसका एक इंटरेस्टिंग मतलब क्या है कि यहाँ पे मैं आपको एक और इंसाइट देता हूँ IT industry या IT industry बारे में। IT industry में ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक ग्रोथ होती है। ऑर्गेनिक ग्रोथ माने वो ग्रोथ जो बिजनेस की खुद की ग्रोथ है, इनऑर्गेनिक ग्रोथ माने वो ग्रोथ जो बिजनेस ने अक्वायर करके ग्रोथ करी है। तो यूजुअली IT services business में जो इनऑर्गेनिक ग्रोथ है उसको स्केप्टिसिज्म से देखा जाता है, क्योंकि जब भी आप कोई एसेट अक्वायर करते हैं तो SOIC स्टूडेंट्स इस बात को समझ पाएंगे, क्योंकि मैंने उनसे गुडविल की काफी बारी बात करी है कोर्स के अंदर, तो आपकी बैलेंस शीट पे गुडविल आता है एंड साथ साथ इंटीग्रेशन इश्यूज होते हैं और कल्चरल इश्यूज होते हैं। तो यहाँ पे टीसीएस ने और एक्सेंचर ने एक बहुत डिफरेंट अप्रोच अडॉप्ट करी। टीसीएस ने क्या करा कि TCS actually went for building their services organically, क्योंकि बिजनेस चेंज हो रहा है, बिजनेस चेंज हो रहा है फ्रॉम लेगेसी टू डिजिटल, तो टीसीएस ने सब कुछ ऑर्गेनिकली करा। Whereas Accenture went for inorganic acquisitions, क्योंकि टीसीएस अपने इंटरव्यू में बार बार बोलते रहता था कि we believe that the strength should come from within, right? And I think TCS की बिजनेस की वंडरफुल बात ही यही है। तो यहाँ पे हैप्पीएस्ट माइंड की भी जो ग्रोथ है काफी समय तक ऑर्गेनिक ग्रोथ ही रही है। इन्होंने एक्विजिशन करना अब स्टार्ट करा है, तो इन्होंने रिसेंटली थ्री एक्विजिशंस करी हैं 2017, 18 एंड 2020 में भी एक एक्विजिशन करी है। पर इनकी जो लेटेस्ट एक्विजिशन थी 2020 में, यहाँ पे भी इनका 25% इबिटा मार्जिन है इस एक्विजिशन के अंदर। तो ये एक्विजिशन भी ईपीएस अक्रीटिव है, माने इनको, इनका जो अर्निंग्स पर शेयर है उसमें, उसमें ऐड करेगी। पर यहाँ पे ये चीज़ समझना जरूरी है कि जो बाकी पीयर्स हैं हैप्पीएस्ट माइंड के, इन्होंने इनऑर्गेनिक ग्रोथ भी काफ़ी करी है। सिवाय ईपैम के जो बाकी दो हैं वो through mergers and acquisition grow कर रहे हैं, बट ईपैम बिना मर्जर एंड एक्विजिशन के भी 20% से ग्रो करे।
एंड अगर हम एक्चुअली में इनके कंपेटिटर्स को देखते हैं तो इनके कंपेटिटर्स भी कुछ लास्ट डेकेड में 30 टू 40 बैगर बने हैं, माने 30 टू 40 एक्स। तो यहाँ पे सेक्टोरल ट्रेंड्स देखना भी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर एक पूरे सेक्टर में टेलविंड्स हैं तो कंपाउंडिंग फास्टर होती है। इस वजह से हैप्पीएस्ट माइंड के भी एक जब हम नंबर्स या एबिटा मार्जिन देख रहे हैं तो इस टाइम पे 24 से 26 परसेंट के बीच में, इस टाइम पे ग्रोथ भी इस वजह से काफ़ी फास्ट आ रही है क्योंकि सेक्टर में टेलविंड्स हैं। एंड एंड अगर हम बाकी चीज़ें देखते हैं तो रेवेन्यू पर एम्प्लॉय अगर हम ग्लोबैंड में देखते हैं तो 0.055 मिलियन पर डॉलर है, वेराज हैप्पीएस्ट माइंड में सबसे कम है 0.043 मिलियन पर डॉलर। एंड साथ साथ कॉस्ट पर एम्प्लॉय देखते हैं तो हैप्पीएस्ट माइंड में वो भी सबसे कम है, क्योंकि इंडिया में आईटी इंडस्ट्री का स्ट्रक्चरल बेनिफिट ही क्या है कि इस टाइम पे we are the lowest cost producers. तो इस वजह से इंडिया की एज अ कंट्री ही कंपैरेटिव एडवांटेज है आईटी इंडस्ट्री के अंदर। एंड यहाँ पे अगर हम इनका आरओसी देखते हैं सारे प्लेयर्स का, तो हैप्पीएस्ट माइंड का आरओसी सबसे ज्यादा है, वेराज इंडावा का 27 परसेंट है। एंड अगर यहाँ पे हम इनका एक और चीज कंपेयर करते हैं कि पीबीटी केगर कितना चल रहा है, तो हैप्पीएस्ट माइंड का 95 परसेंट चल रहा है। रीजन बीइंग क्योंकि हैप्पीएस्ट माइंड कुछ साल पहले लॉस मेकिंग कंपनी होती थी, तो it has just recently like turned into a profit making company and यहाँ पे हमें मार्जिन एक्सपेंशन भी काफी अच्छे पेस पे दिख रही है। अगर हम रेवेन्यू पर कस्टमर देखते हैं यहाँ पे, तो हैप्पीएस्ट माइंड का जो रेवेन्यू पर कस्टमर है वो कुछ ट्वेंटी एटीन में four seventy one thousand dollars पर कस्टमर था, जो 2020 में बढ़ के six hundred and fifteen thousand dollars पर कस्टमर हुआ। एंड ये बढ़ के आज जो quarter four of F Y twenty one है उसके अंदर seven thirty seven thousand dollars पर कस्टमर हुआ है। वेर एज अगर हम बाकी जो इनके पेयर्स हैं उनकी रेवेन्यू ग्रोथ देखते हैं तो ईपैम का कुछ 22 परसेंट चल रहा है, वेर एज जो इंडावा है इसका कुछ लाइक इसका रेवेन्यू ग्रोथ 33 परसेंट चल रहा है। एंड जो ग्लोबैंड है उसका जो मतलब जो लेटेस्ट क्वार्टर है वहां तक 41 परसेंट भी चल रहा है। So this makes it a very very interesting space because uh, the entire industry is is growing. तो इनसे किसी ने कॉन कॉल में पूछा भी था कि आपकी क्या जो रेवेन्यू ग्रोथ है वो 20 परसेंट पे रहने वाली वाली है या फिर आप इससे ज़्यादा तेज़ भी ग्रो कर सकते हैं। तो उन्होंने कॉन्फ्रेंस कॉल में यही बताया कि विप्रो के दिन में हम लोग 50-60 परसेंट पे इसलिए ग्रो करते थे क्योंकि इंडस्ट्री 20-30 परसेंट पे ग्रो कर रही थी। आज प्रॉब्लम क्या है कि इंडस्ट्री ही 10 परसेंट पे ग्रो कर रही है, तो हमारी ग्रोथ रेट भी 20-22 परसेंट तक ही रह सकती है। तो यहाँ पे I think full marks for honesty for the management, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है काफ़ी सारी इंडियन मैनेजमेंट्स में जो मैंने ऑब्जर्व करा है कि वो कंजर्वेटिव गाइडेंस कभी नहीं देते, वो अग्रेस ओवर अग्रेसिव हो जाते हैं। तो यहाँ पे उन्होंने बहुत कंजर्वेटिवली बताया है कि एक्चुअली में हमारी ग्रोथ इंडस्ट्री से डबल है, बट 20-25 परसेंट से ऊपर नहीं होना मुश्किल है। आई थिंक 20 परसेंट ही इन्होंने बोला है, 25 परसेंट भी हो जाए तो काफ़ी बड़ी बात हो जाए, क्योंकि IT industry fairly mature industry है। एंड साथ साथ आज आईटी बिजनेस के अंदर एक ट्रेंड और क्या चल रहा है, क्योंकि पैंडेमिक आया है तो पूरा वर्ल्ड लॉकडाउन में चला गया, जिसकी वजह से जो डिजिटल सर्विसेज हैं इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड आ गई। एंड साथ साथ एक ट्रेंड और क्या आ गया कि डिजिटली आपको ट्रांसफॉर्म करना काफ़ी ज़रूरी पड़ रहा है। तो होना क्या था कि जो आगे 10 साल की ग्रोथ थी आईटी बिजनेसेस में, टर्मिनल वैल्यू तो सेम ही है, पर जो ग्रोथ 5 6 7 8 साल में आनी थी वो एक्चुअली नेक्स्ट 3-4 इयर्स में ही आने वाली है।
जब हम बिरला सॉफ्ट की कॉन कॉल पढ़ते हैं, एक छोटी सी आईटी कंपनी है, तो वो भी गाइड कर रहे हैं 15-16% ग्रोथ की। वेरास टाटा एलेक्सी ने भी इतनी ज़्यादा हायरिंग करी है। Similarly Happiest Mind are also is also guiding for 20% growth. तो इस टाइम पे सेक्टर ही पूरे एक छोटे सा जो यूफोरिया है उसके थ्रू जा रहा है। तो यहाँ पे अगर हम इनके यूटिलाइजेशन रेट्स देखते हैं तो यूटिलाइजेशन रेट देखना क्यों ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि यूटिलाइजेशन रेट हमें एक्चुअली आईटी बिजनेसेस में ये बताता है कि कितनी एफिशिएंटली आप एम्प्लॉयज़ को यूज़ कर पा रहे हैं। तो यूटिलाइजेशन रेट आप क्योंकि मेरे साथ सीख रहे हैं साथ साथ इसमें, तो हम एक बार समझते हैं इसका फॉर्मूला क्या है कि total billable hours upon total hours available. माने कि एम्प्लॉय पास अगर 100 घंटे हैं काम करने के, तो उसमें से वो कितना काम ऐसा कर रहा है which is basically total billable hours. अगर वो 80 घंटे ऐसा काम कर रहा है जो बिल हो सकता है तो 80% कहते हैं हम इसको, राइट। तो हैप्पीएस्ट माइंड के केस में 2018 में 68% था, जो काफ़ी कम था, जो बढ़ के कुछ 77% के आसपास आ गया। तो एक्चुअली एक इंक्रीजिंग ट्रेंड पे है। एंड यहाँ पे अगर हम इनके जो बिजनेस के मेट्रिक्स हैं और देखते हैं तो utilisation actually Q three F I twenty one तक 81.6% तक जा चुका है, राइट, जो एक अच्छा अच्छा ट्रेंड है। एंड साथ साथ ऑफ शोर वर्क इनका 95% है और ऑन साइट वर्क 5% ही है। एंड यहाँ पे अगर हम अट्रिशन देखते हैं, अट्रिशन देखना क्यों जरूरी है आईटी बिजनेसेस में, क्योंकि IT business is actually a business of people. तो बार बार अगर लोग छोड़ के जा रहे हैं, अट्रिशन का मतलब क्या होता है कि कितनी जल्दी लोग आ रहे हैं, कितनी जल्दी लोग जा रहे हैं। अगर बार बार एम्प्लॉयज आपके निकल के जा रहे हैं आपकी ऑर्गेनाइजेशन में से, तो बेसिकली आपका कल्चर स्टेबल नहीं है और आपके प्रोजेक्ट पे जो स्टेबिलिटी है वो भी मुश्किल हो जाती है। तो हैप्पीएस्ट माइंड का attrition one of the lowest in the industry है। इंडस्ट्री एवरेज 23 टू 24% है। अगर हम जेंसार की भी बात करते हैं, एक और आईटी कंपनी है, उनका कुछ 22 23% के आसपास है। यहाँ पे अगर हम एबिटा मार्जिन देखते हैं इनके, तो Q three F I twenty one में इनका एबिटा मार्जिन 29.7% के आसपास आ गया था, जो अगेन कुछ 26 टू 27% के आसपास थोड़ा सा मीन रिवर्ट करें। And free cash flow conversion देखते हैं इनका, तो फ्री कैश फ्लो कन्वर्जन 99.2% के आसपास है। Basically operating cash flow to free cash flow conversion. And जो रेवेन्यू है इस टाइम पे, रेवेन्यू 21.20 21% CAGR के आसपास ग्रो कर रहे हैं। तो again Happiest Minds is a fast growing IT company, but right now it trades at a multiple of 81 to 82 times. तो ऐसा नहीं है कि इसकी जो फास्ट ग्रोथ है सबको पता है, इस मतलब किसी और को नहीं पता। तो इसकी जो फास्ट ग्रोथ है वो इस टाइम पे सबको पता लग चुकी है। इस वजह से जो पी मल्टीपल है उसमें इसकी जो फास्ट ग्रोथ है काफ़ी हद तक डिस्काउंट भी हो चुकी है। पर इस टाइम पे क्योंकि कंपनी के जो रेवेन्यूज हैं वो काफ़ी छोटे हैं, तो एक्चुअली में जो ग्लोबल जायंट्स है इसलिए इनके पास साइज ऑफ अपॉर्चुनिटी काफ़ी है। But what I will personally prefer कि सिंस अगेन हम आपको बाय सेल नहीं दे सकते क्योंकि सेबी रजिस्टर्ड नहीं है, तो मैं पर्सनली उसके अलावा क्या प्रेफर करूंगा कि now luck is when opportunity meets the prepared mind. कभी भी अगर बेयर मार्केट आती है तो मेरा काम हैप्पीएस्ट माइंड्स पे हो चुका है, तो So I just need to pull the trigger अगर वो मेरी वैल्यूएशन कंफर्ट में आता है। क्योंकि वैल्यूएशन में एक, एक चीज़ जो बहुत इंटरेस्टिंग है, जो मुश्किल होती है सोचना, दैट इज एग्जिट मल्टीपल। कि अगर आज मैं 100 की पीई पे किसी कंपनी में घुसता हूँ या 80 या 90 के पीई पे घुस रहा हूँ तो मेरा एग्जिट मल्टीपल क्या आएगा उस पर, तो वो चीज़ भी सोचना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है जब हम मल्टीपल्स की बात करते हैं। एंड यहाँ पे एक हम अगर एंटी थीसिस पॉइंटर की बात करें तो यहाँ पे अगर हम जिनोव का जो क्वाड्रेंट है चेक करते हैं, तो जिनोव एक कंसल्टेंसी है आईटी इंडस्ट्री के अंदर जो बार बार according to different metrics quadrants देती है। तो यहाँ पे जिनोव का जो ई आर एन डी रेटिंग्स है उसमें नंबर वन ये एच सी एल जैसी कंपनीज, विप्रो जैसी, और ये जो हम टेक महिंद्रा हो गया इन और टाटा एलेक्सी की बात करते हैं तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में आती है। वेराज हैप्पीएस्ट माइंड इस टाइम पे जो इस्टेब्लिश्ड और नीश क्वाड्रेंट है उसके अंदर आ रही है। तो माने हैप्पीएस्ट माइंड अभी काफ़ी कम सेक्टर्स में काम कर रही है एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग सेक्टर्स में काम कर रही है एंड काफ़ी फास्ट ग्रोथ आ रही है। एंड यहाँ पे एंटी थीसिस पॉइंटर क्या है कि इस टाइम पे आईटी बिजनेसेस के अंदर क्या चल रहा है इस टाइम पे, तो अगेन ये किसी को नहीं पता। मतलब मैंने एनालिस्ट से बात करी है, कुछ मैंने अपने दोस्तों से भी बात करी है, तो इस टाइम पे किसी को भी ये नहीं पता कि ये जो कॉस्ट कटिंग का ट्रेंड है, क्योंकि ट्रैवल बंद हो गया, आपका वीज़ा का कॉस्ट बंद हो गया, राइट, तो ये जो कॉस्ट कटिंग के ट्रेंड है कितने सस्टेनेबल हैं। अगर, अगर पैंडेमिक चले जाते हैं एंड वर्क फ्रॉम होम भी अगर हट जाता है धीरे धीरे कुछ टाइम बाद, तो ये जो, जो मार्जिन हैं क्या ये सस्टेनेबल रहेंगे या नहीं रहेंगे। तो हैप्पीएस्ट माइंड की जो मैनेजमेंट है वो भी यही कहती है अपनी कॉन्फ्रेंस कॉल्स में कि 24-25% एबिटा मार्जिन सस्टेनेबल है, इससे ज़्यादा सस्टेन करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो इस टाइम पे ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि मार्जिन्स आर्टिफिशियली हाई हैं काफ़ी सारी आईटी कंपनीज में, तो just be a little cautious because आज से एक दो साल पहले वैल्यूएशंस आपके बहुत फेवर में थी, माने 10-15 की पीई पे मिलती थी ये कंपनीज। आज वैल्यूएशंस कुछ कुछ में थोड़ी आउट ऑफ वैक होते जा रही है। इसके साथ साथ मैं अगर आपको बताऊं तो हमें और कौन कौन सी आईटी बिजनेसेस पसंद आते हैं जिनको हम एनालाइज जरूर करेंगे। कोफोर्ज एक ऐसा आईटी बिजनेस है, इंटेलेक्ट डिजाइन अरीना एक ऐसा आईटी बिजनेस है, टाटा एलेक्सी का तो हम आपके साथ कर ही चुके हैं, हैप्पीएस्ट माइंड का भी हम हमने आपके साथ कर लिया। एल टी टी एस एक और ऐसा बिजनेस है जो मेरे को बहुत इंटरेस्टिंग लगता है जिसका मैं आपके साथ एनालिसिस करूंगा। एंड जो एल टी आई है that is Larsen and Toubro Infotech, इसका भी मैं आपके साथ एनालिसिस करूंगा। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्योंकि हम डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स पे आपके लिए वीडियो बना रहे हैं आजकल। एंड हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको और कौन से डिफरेंट सेक्टर्स पे वीडियो देखनी है। Thank you for joining us. Hope to see you in the next business analysis of SOIC.